30 जनवरी 2022 तक अगर आपने अपनी इन चार गलतियों को नहीं सुधारा तो जो आपको eshram card भत्ता मिल रहा है एक हज़ार रुपया, दोस्तों वह आप नहीं ले पाएंगे। ये चार बड़ी गलती अगर आप सुधार लेते हैं तो जो आपका रुका हुआ पैसा है सरकार आपको सीधा बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर देगी। दोस्तों इन चार बड़ी गलतियों के कारण ही आपका एक एक हज़ार रुपया पहली किस्त का जो नहीं आया है रुका हुआ है। अब यह चार गलती कौन-कौन सी है, चलिए इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको क्लियर और स्पष्ट बता देता हूं। ध्यान रहे, अगर आप पात्र eshram card लाभार्थी है तो आपको इन चार बड़ी गलतियों को सुधारना ही होगा, या फिर का कह लीजिए इन चार बड़े नियमों को आपको मानना ही होगा। चलिए इस वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं, और अगर मन में कोई सवाल है आपके तो आप अपना सवाल कमेंट बॉक्स में जाकर कर सकते हैं, हम आपके हर सवाल का जवाब देंगे। साथियों, सरकार द्वारा श्रमिकों को प्रतिमाह पाँच सौ रुपये देने की घोषणा के बाद राज्य के अंतर्गत eshram card धारकों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। अभी तक प्रदेश सरकार के अधीन आने वाले श्रमिकों की संख्या जो पात्र मजदूर है उनके रजिस्ट्रेशन सात करोड़ पचास लाख हो चुके हैं, जो कि संख्या लगातार दोस्तों बढ़ती ही जा रही है। श्रमिकों के खातों में सरकार की तरफ से उनका एक हज़ार का पहला किस्त ट्रांसफ़र किया जा चुका है, परंतु बहुत सारे ऐसे श्रमिक हैं जिनके बैंक खाते में प्यारे साथियों एक हज़ार रुपया नहीं आया है, जो कि पहली किस्त था। अब दोस्तों यह पैसा क्यों नहीं आया है, तो जैसे कि मैंने आपसे कहा चार बड़ी गलती है जो आपने की है या फिर जानबूझकर हो गई है या फिर आपको उनके बारे में मालूम ही नहीं था जब आपने अपना eshram card बनवाया, तो साथियों अब आपको वह मालूम होने जा रहा है। आप इन्हें दोस्तों चार गलती भी कह सकते हैं या फिर आप इन्हें चार नियम भी कह सकते हैं जो कि सरकार द्वारा लागू किए गए हैं। आपका इनका पालन करना ही होगा। eshram card से जुड़े करोड़ों की संख्या में श्रमिकों को सरकार की तरफ से पैसा तो भेजा जा रहा है, परंतु श्रमिकों के बैंक खातों में वह पैसा अभी तक नहीं पहुंच रहा है। आखिर क्यों नहीं पहुंच रहा है दोस्तों, वह कारण सामने आ गया है और क्या आपको करना है और क्या वह कारण है, तो चलिए जान लेते हैं।
आपकी वह गलती सामने आ गई है या फिर दोस्तों जानबूझकर आपसे कोई गलती हुई है, वह सामने आ गई है, जिसकी वजह से पैसा नहीं मिल पा रहा है। पहली किस्त जो एक हज़ार रुपये की है, वह खातों में रुक गई है। राज्य सरकार के अभी तक आप इन गलतियों को नहीं सुधार पाए हैं तो जल्दी से सुधार ले और बैंक में पैसा आप ले सकते हैं। मैं आपको बता दूँ, पहला किस्त और दूसरा किस्त दोनों आप एक साथ ले सकते हैं। आप इन नियमों का पालन करेंगे तो आपको दो हज़ार रुपये मिल जाएँगे। अगर आप इन नियमों का पालन नहीं करते हैं तो प्यारे साथियों, आप यह बेनिफिट बिल्कुल भी प्राप्त नहीं कर पाएँगे। प्रदेश सरकार द्वारा जिन श्रमिकों के बैंक खातों में पैसा नहीं आया है, उन सभी श्रमिकों के खातों में एक साथ पैसा भेजने सरकार जा रही है। दोस्तों, यह पैसा उन सभी को मिलेगा जो पात्र है, जिनका बैंक खाता वेरीफाई हो गया है। लेकिन अब भी बहुत सारे बच गए हैं श्रमिक जिनका खाता वेरीफाई नहीं हुआ है, उन चार बड़ी गलतियों के कारण। श्रमिक कार्ड से जुड़े हुए पात्र श्रमिकों के खातों में सरकार की तरफ से एक हज़ार रुपया किस्त भेजना अब सरकार शुरू कर रही है। दोस्तों, यह पैसा श्रमिकों के खाते में सरकार की तरफ से भेजना अब प्रारंभ किया जा रहा है, परंतु जिन गलतियों को आपको सुधारना है तो चलिए उनके बारे में जान लेते हैं। साथियों, मैं आपको बता दूँ, भले ही आपके खाते में एक हज़ार रुपये आ गए हैं या फिर नहीं आए हैं, आपको भी इन गलतियों को सुधारना होगा, क्योंकि सरकार आपको भविष्य में अगर कोई भी अपडेट और बजट 2022 में कोई भी लाभ की घोषणा होती है आपके लिए, तो दोस्तों आपको इन सभी गलतियों को सुधारने के बाद ही बेनिफिट मिलेगा। चलिए मैं आपको क्लियर और सटीक इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। पहला गलती क्या है उसको आप समझ लीजिए यहाँ पे, या फिर कह लीजिए नियम क्या है। अगर आपने अपना एक eshram card बनाया है तो आपको अपना आधार अपने बैंक खाते से लिंक करना होगा दोस्तों, क्योंकि अगर आपके बैंक खाते से यह लिंक नहीं होगा तो पैसा नहीं आएगा। सबसे बड़ी वजह यह है कि बैंक खाता आपके आधार से लिंक नहीं होगा। अगर eshram card बनवाया आपने और बैंक खाते से दोस्तों आधार कार्ड ही लिंक नहीं है तो पैसा आपको सरकार कैसे भेज सकती है? यह आपकी सबसे बड़ी गलती है। यानी कि मेरे कहने का मतलब है, आपने एक eshram card बनवा लिया है, लेकिन जो आधार कार्ड से आपने eshram card बनवाया है वह तो आपके बैंक में ही अटैच नहीं है। और दोस्तों यह अपडेट मैं अपने पास से नहीं बता रहा हूँ, यह ऑफिशियल पोर्टल पे भी है, आप वहाँ पे जाकर देख सकते हैं।
तो आप यह लाभ नहीं ले पाएँगे। दोस्तों, आपका बैंक खाता आपके आधार से लिंक नहीं है, जिसकी वजह से आपको यह पैसा नहीं मिला। और अब आपके पास एक अंतिम मौका है, तीस तारीख से पहले पहले या फिर तीस तारीख तक आपको यह गलती सुधारनी होगी। अपने आधार से आपको अपना आधार बैंक खाता, माफ़ी चाहूँगा, बैंक खाता आप लिंक ज़रूर करा लें। दूसरी जो सबसे बड़ी गलती है, देखिए दोस्तों, यह भी एक बड़ी गलती है और यह भी आधार से जुड़ी हुई है। आधार कार्ड से आपको अपना मोबाइल नंबर भी लिंक कराना होगा। देखिए, मोबाइल नंबर लिंक कराना होगा। हालाँकि आपका जो eshram card है वह दूसरे नंबर से बन गया है, परंतु साथियों आपका मोबाइल नंबर अगर बैंक में रजिस्टर है तो साथियों आपको जो eshram card का पैसा है वह आपके बैंक खाते में आया है या फिर नहीं आया है, इसकी जानकारी आपको कैसे लगेगी? मैं आपको बता दूँ, अगर यह नहीं करते हैं तो दोस्तों जो दो हज़ार रुपये सरकार की तरफ से भेजे गए हैं उनका कोई भी इन्फॉर्मेशन आपको प्राप्त नहीं होगा और आप ऐसे ही परेशान रहेंगे। इसलिए आप अपनी इस गलती को भी सुधार लें जल्द से जल्द, जो कि नंबर दो गलती है। और नंबर तीन जो गलती है प्यारे साथियों, वह सबसे बड़ी गलती है। मैं आपको बता दूँ, जिनके खाते सरकार ने वेरीफाई कर लिए हैं उनके खातों में एक एक हज़ार रुपया आ रहा है और सरकार भेज रही है। यह पैसा प्यारे साथियों आपको फरवरी के महीने में भी मिलेगा। हालाँकि चुनाव है, लेकिन यह अकाउंट में पैसा सरकार द्वारा डायरेक्ट भेजा जाता है, ट्रांसफ़र किया जाता है। और जैसा कि आप जानते हैं इलेक्शन है, तो इलेक्शन में साथियों यह बेनिफिट सरकार आपको जरूर देगी। अब तीसरा जो गलती है आपका, या फिर कह लीजिए नियम है eshram card का, वह भी हम जान लेते हैं। साथियों, अगर आप एक किसान हैं और आपको किसान सम्मान निधि योजना के तहत पैसा प्राप्त हो रहा है अपने बैंक खाते में सालाना छः हज़ार रुपया, तो दोस्तों आप इसी eshram card के तहत एक हज़ार रुपये प्राप्त नहीं कर पाएँगे। आप eshram card बनवा भले चुके हो, लेकिन एक हज़ार रुपये नहीं मिलेगा। किसान योजना में रजिस्ट्रेशन अगर आपका हो रखा है पहले, उसे आपको रद्द कराना होगा। अगर वह आप रद्द करा देते हैं तो समझ लीजिए प्यारे साथियों आपके खाते में यह पैसा आ सकता है। मान लीजिए किसान योजना के तहत आप जुड़े हुए भी हैं, लेकिन आपको फिर भी दो हज़ार रुपये नहीं मिल रहे हैं, तो दोस्तों आप उसे रद्द करवा कर यह लाभ ले सकते हैं। एक यह गलती है जो कि आपको सुधारनी है। अब जो नंबर चार पर गलती है दोस्तों, वह आपके लिए एक एडवाइज है, आपके लिए एक सतर्कता का रहने का एक अपडेट है। कैसे? eshram card धारकों को जल्द से जल्द अपने द्वारा की गई गलती को सुधार लेना होगा। वह लाभ ले पाएँगे इकतीस दिसंबर से पहले जिसने भी अपना रजिस्ट्रेशन कराया था उन्हीं के खातों में सरकार द्वारा दोस्तों अभी एक हज़ार रुपये भेजा जा रहा है। परंतु मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूँ, बजट 2022 में श्रमिकों के लिए कई बड़ी घोषणाएँ हो सकती है और जिसमें दोस्तों उन्हें एक हज़ार नहीं बल्कि दो दो हज़ार रुपये, पाँच पाँच सौ रुपये दिए जा सकते हैं। इसलिए आप इन नियमों का पालन करें। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करें। मैं आपको मिलता हूँ अगली अपडेट में।